Yes, so hello everyone, Hitesh here and today we gonna talk about the movie called Gaslight, जो कि हाल ही में Disney+ Hotstar पर रिलीज हुई है। इस मूवी के रिलीज होने से इंडिया को इस जॉनरा में एक नई मूवी देखने को मिली जो कि हमें यूजुअली हॉलीवुड में ही देखने को मिलती थी। सबसे पहले इस मूवी के नाम पर आते हैं जो कि है gaslight. तो अगर इस नाम को डिस्क्राइब करूं तो ये है एक इंसान के परसेप्शन और रियलिटी के बीच की दीवार। अगर इसे आसान भाषा में समझाऊं तो एक साइकोलॉजिकल मैनिपुलेशन है ये एक पर्सन की, जो कि किसी और पर्सन पर कर दी जाती है और एक ऐसा माहौल क्रिएट किया जाता है वो इंसान जिंदा है ही नहीं, जबकि असलियत में वो जिंदा हो भी सकता है। तो इसी थ्योरी पर बेस्ड है ये मूवी। काफी लोगों को ये नाम सुनकर पहली बार ये लगा कि इस मूवी का नाम होना चाहिए था लालटेन, क्योंकि इस मूवी में काफी जगह पर हमें लालटेन दिखाई पड़े हैं। लेकिन एक बात मैं इन मूवी की क्रिएटर से जरूर कहना चाहूंगा कि मूवी का नाम है गैस लाइट और पूरी पिक्चर में लाइट ही नहीं है। खैर, कहानी काफी ज्यादा इंटरेस्टिंग है। So now without wasting any time चलिए आते हैं इस कहानी की मेन स्टोरी लाइन की तरफ। कहानी की शुरुआत में दरिया में एक लाश दिखाई पड़ती है। अब ये है किसकी वो तो कहानी में आगे ही रिवील होगा। जिसके बाद में हमें एक फुटेज दिखाई जाती है जो कि थी राजा रतन सिंह की। इस वक्त उनकी बेटी का बर्थडे था और यहाँ पर वो और उनकी पूरी फैमिली उनकी बेटी के इस बर्थडे सेलिब्रेशन में आई थी। हर किसी के चेहरों पर काफी खुशियां थी और सभी इस दिन को बहुत ही खुशी के साथ एंजॉय कर रहे थे। लेकिन तभी ये कहानी आती है प्रेजेंट टाइम में, जहां पर हम देख पाते हैं गुजरात के मोरबी शहर को। इस वक्त हमें दिखाई जाती है कहानी की लीड कैरेक्टर मीशा, जिसे प्ले किया है सारा अली खान ने। इन्हें रिसीव करने के लिए इनका पुराना नौकर पदम सिंह वहां पर आता है, जो कि कहता है कि छोटी रानी माँ आपका इंतजार कर रही है महल में। अब यहाँ हमें पता चलता है कि मीशा को अपने फादर रतन सिंह से एक लेटर आया था कि बेटी काफी टाइम बीत चुका है, घर पर मिलने के लिए आ जाओ। ये ड्यूरेशन था करीब पंद्रह सालों का। जिसके बाद मीशा अपने महल में पहुंचती है, जहां पर उसका रजवाड़े की तरह एक स्वागत किया जाता है। उसकी सौतेली माँ रुक्मणी उसका तिलक लगाकर घर में स्वागत करती है। घर में काफी सारे नौकर भी थे, लेकिन बारिश के आ जाने की वजह से लाइट नहीं थी। मीशा हमेशा से ही अपने फादर को दाता बुलाया करती थी, तो वो रुक्मणी से पूछती है कि आखिर वो कहाँ पर है, जिस पर रुक्मणी का रिप्लाई था कि इस वक्त वो किसी काम से शहर से बाहर गए हैं, तीन चार दिनों में लौट आएंगे, तुम्हें टेंशन लेने की कोई जरूरत नहीं। इतना बड़ा महल जिसकी दीवारें सुनसान थी, हर जगह अंधेरा ही अंधेरा था और मीशा के दिल में थी मायूसी, क्योंकि इस वक्त जिसने उसे बुलाया था वो खुद ही घर में नहीं था। इस मूवी की खास बात ये थी कि पूरी पिक्चर में इस महल के अंदर जो पेंटिंग्स यूज की गई हैं वो काफी हद तक ग्रीक माइथोलॉजी पर बेस्ड थी, जहां किसी औरत के शरीर से पेट फाड़कर एक डीमन निकल रहा है तो कोई बूढ़ा इंसान अपने ही पेट को फाड़कर अपना ही मांस खाने लगता है। रात को मीशा को नींद नहीं आती, इसलिए वो बिस्तर पर बैठ जाती है, लेकिन तभी उसे किसी के इस महल में होने की आहट आती है। वो उन कदमों का पीछा करते करते ऊपरी मंजिल की लॉबी में पहुंच जाती है, जहां पर उसे किसी के होने की परछाई नजर आती है। मीशा सोचती है कि क्या वो उनके दाता है, इसलिए वो जोर जोर से दाता दाता चिल्लाने लगती है, लेकिन उसका कोई भी रिप्लाई नहीं आता। उस परछाई का पीछा करते हुए मीशा अंधेरे में आगे बढ़ती जाती है। उसी के फादर की तरह कॉस्ट्यूम पहना एक शख्स उसे दिखाई तो पड़ता है और जैसे ही मीशा उसे टच करने के लिए उसके पास आती है, लेकिन वो तो वहां पर पड़े गुब्बारे थे। लेकिन तभी पीछे से किसी का हाथ आता है और मीशा सीढ़ियों से गिर जाती है, जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है मीशा के बेडरूम में, जहां इस वक्त उसका इलाज करने के लिए डॉक्टर शेखावत भी मौजूद थे और इसी के साथ साथ घर के बाकी के नौकर और उसकी स्टेप मॉम रुक्मणी भी थी। डॉक्टर शेखावत का कहना था कि आखिर तुम्हारे साथ हुआ क्या, तुमने वहां किसी को देखा था क्या? जिस पर मीशा कहती है कि हाँ, मैंने दाता को देखा था, लेकिन घर वालों का कहना था कि वो तो शहर से बाहर गए हैं। लेकिन मीशा अपने जवाब पर अड़ी थी, उसे हंड्रेड परसेंट यकीन था कि उसने रात को सचमुच दाता को ही देखा था, मगर कोई भी उसकी बात का यकीन नहीं करता। सीन शिफ्ट होता है नेक्स्ट मॉर्निंग और यहाँ पर मीशा अपनी नौकरानी से पूछती है कि क्या तुम्हें पता है कि दाता कहाँ पर गए हैं? तो वो बताती है कि मालकिन, मुझे तो इतना ज़्यादा नॉलेज नहीं है, लेकिन हमेशा से ही राजा जी के साथ में कपिल रहा करता था। इसी के साथ वो स्ट्रीट एजेंट भी है, तो उसे ज़रूर पता होगा कि वो किस ज़मीनी कारोबार या फिर किसी और काम से बाहर गए हैं। जिसके बाद हमें कपिल यानी कि विक्रांत मैसी दिखाए गए हैं, जो कि लिटरली इस मूवी की आन बान शान है। अगर मुझे पर्सनली किसी की एक्टिंग पसंद आई तो that is only Vikrant Massey. इस वक्त रुक्मणी यहाँ पर आ जाती है तो मीशा का कहना था कि क्या आपको कुछ पता है, क्या उनको कोई कॉल वगैरह आया? लेकिन रुक्मणी कहती है कि नहीं, कुछ काम से गए हैं, आ ही जाएंगे दो तीन दिनों में, तुम इतना टेंशन क्यों ले रही हो, और वैसे भी आज हमें किसी काम से बाहर जाना है। आज राणा जय सिंह ने हमें अपनी शूटिंग परफॉर्मेंस के लिए बुलाया है। जिसके बाद सीन शिफ्ट होता है इस कहानी के one of the side character Akash Oberoi as Raja Jai Singh. अपनी शूटिंग की डींगे हाँकते राजा जय सिंह रुक ही नहीं रहे थे। रुक्मणी को उसका ओवर कॉन्फिडेंस पसंद नहीं आता और वो कहती है कि शूटिंग में अगर तुम्हें कोई टक्कर दे सकते थे तो वो तो राजा रतन सिंह ही थे, लेकिन आज वो यहाँ पर नहीं है, तो आज कपिल से ही काम चला लो। जिसके बाद कपिल शूटिंग रेंज में उतरकर अपनी बेहतरीन परफॉर्मेंस सभी के सामने देता है। इस पर तो जय सिंह को भी गुस्सा आ जाता है कि आखिर उससे बेहतर कोई कैसे हो सकता है, जिस पर वो अपने ही एक नौकर को कहकर कपिल के बैरल में एक छोटा सा स्टोन डलवा देता है और जैसे ही कपिल अपनी गन को शूट करता है तो उसकी गन फायर बैक कर जाती है। यहाँ में मीशा और कपिल के बीच में एक साइड कॉन्वर्सेशन दिखाया जाता है, जहां पर कपिल बताता है कि राजा जय सिंह एक बहुत ही एरोगेंस राजा है, उसे किसी और की कामयाबी बिल्कुल पसंद नहीं। देखा आपने कैसे उसने मुझे हराने के लिए इस गन के अंदर एक छोटा सा स्टोन डाल दिया और मेरी गन फायर बैक कर गई। मीशा कहती है कि तुम यहाँ पर कितने सालों से काम कर रहे हो, जिस पर कपिल कहता है कि जब मैं दस साल का था तो यहाँ राजा जी के बागान में चोरी करने के लिए आया था। मुझे हालांकि राजा जी ने देख भी लिया, मगर ना ही उन्होंने मुझे मारा और ना ही डांटा, सिर्फ इतना कहा कि हर किए गए काम के पीछे कुछ न कुछ अच्छाई तो छिपी होती है। मीशा को उसकी ये बात बहुत पसंद आती है और धीरे धीरे उसका रुझान कपिल की ओर बढ़ता जाता है। वहीं सीन शिफ्ट होता है रात में और जब मीशा अगेन सोने की कोशिश करती है तो उसे फिर से घर में पियानो के बजने की आवाज आती है। मीशा हमेशा से ही जानती थी कि उसके फादर पियानो बहुत ही अच्छा बजाया करते थे और जो टोन वो पहले बजाया करते थे उसे वैसी ही आवाज घर में सुनाई दे रही थी। आवाज का पीछा करते करते जब मीशा उस पियानो तक पहुंचती है तो देख पाती है कि वो पियानो खुद ब खुद बज रहा था। ये देखकर वो शॉक हो जाती है और तभी घर के अंदर पड़ा प्रोजेक्टर ऑटोमेटिकली स्टार्ट हो जाता है और बचपन की वही क्लिप चलने लगती है जब उसके फादर उसके लिए पियानो बजा रहे थे। वो अपनी बेटी मीशा से मिलने के लिए अपना हाथ आगे बढ़ाते हैं और जैसे ही मीशा हाथ आगे बढ़ाती है कि तभी प्रोजेक्टर को फाड़ कर कोई हाथ बाहर निकालता है और मीशा को पकड़ने की कोशिश करता है। ये सीन मूवी का थोड़ा बहुत जंप स्केयर तो क्रिएट करता ही है। वहीं सीन शिफ्ट होता है नेक्स्ट मॉर्निंग। घर में होते इतने बड़े हादसे को देखकर अब तो मीशा ने पुलिस को बुलवा लिया था, जो कि थे एसपी अशोक। मीशा रो रो कर उनसे कह रही थी कि मैंने कल रात को अपने फादर को इस घर में देखा, लेकिन कोई भी इस बात को मानने के लिए तैयार है ही नहीं। जिस पर अशोक जी का कहना था कि अगर आप चाहें तो एफआईआर दर्ज करवा सकते हैं, लेकिन उसके लिए आपको पुलिस स्टेशन में आना होगा। हम मजबूर हैं और यहाँ पर कुछ नहीं कर सकते। और वैसे भी आप टेंशन क्यों ले रही है, ये तो उनके लिए काम बात है। मणि का कहना था कि ऐसी काफी सारी बातें हैं जो मैं बताना तो चाहती हूँ लेकिन कह नहीं सकती। मीशा काफी क्यूरियस होकर उनसे पूछती कि बताइए आखिर बात क्या है, आखिर क्यों मुझे गुमराह किया जा रहा है। जिस पर एसपी अशोक बताते हैं कि ऐसा काफी बार हुआ जब वो अपनी किसी और गर्लफ्रेंड के साथ किसी रिजॉर्ट में पाए गए, लेकिन मीशा थी जो कि इस बात को मानने तक को तैयार नहीं थी। रुक्मणी और मीशा मंदिर में पूजा करने के लिए जाते हैं, तभी मीशा को बावड़ी के किनारे एक रबाड़ी औरत दिखाई पड़ती है, जो कि मीशा को बताती है कि तुम्हारे घर में एक आत्मा है और वो तुम्हें चिल्ला चिल्ला कर बुला रही है, तुम्हें उनकी मदद करनी ही होगी। ये सब कुछ देखकर तो मीशा के होश उड़ गए थे, लेकिन तभी रुक्मणी वहां पर पहुंच जाती है और उसे वहां से घर ले आती है। कमरे में हर जगह सिर्फ पन्नों पर एक ही ड्राइंग बना रही थी मीशा। कपिल आकर उसकी हालत देखता है और पूछता है कि आखिर तुम्हें हुआ क्या है, क्यों इतनी गुमसुम हो और क्या चल रहा है तुम्हारे मन में। जिस पर मीशा बताती है कि आज मैं मंदिर में एक ऐसी रबाड़ी औरत से मिली जो कि आत्माओं से बात कर सकती थी, क्या तुम उसे आज बुलाकर उससे मेरी मुलाकात करवा सकते हो। जिस पर कपिल कहता है कि रुक्मणी जी इस पर बहुत गुस्सा होंगी, लेकिन मीशा के फोर्स करने पर फाइनली कपिल उस औरत को बुला ही लेता है। जिसके बाद वो औरत घर में आकर इस घर की काली स्पिरिट को बुलाने के लिए कुछ रिचुअल्स करने लगती है और तभी उसके शरीर में दाता यानी कि रतन सिंह की आत्मा आ जाती है। वो अपनी बेटी से बात करने की कोशिश करते हैं, लेकिन तभी वहां पर रुक्मणी आ जाती है और जोरदार कपिल को फटकार लगाती है कि आखिर ये औरत इस घर में आ कैसे गई, क्या तुम्हें इस घर के रूल्स एंड रेगुलेशन के बारे में कुछ नहीं पता। लेकिन तब मीशा उन्हें कहती है कि उसे मैंने बुलवाया है, आप कपिल पर इतना गुस्सा क्यों हो रही हैं, और मैं जानती हूँ कि आप ही ने दाता को मरवाया है, मैं इस राज से पर्दा हटाकर ही रहूंगी। और ये कहकर मीशा कमरे से बाहर निकल जाती है। गार्डन के बाहर एक बहुत बड़ा हॉल था जहां पर राजा जी की सभी गाड़ियां पड़ी थी। तभी मीशा को एक गाड़ी में एक धुंधली परछाई नजर आती है और जब मीशा पास आकर कांच में देखती है तो उसे अपने फादर की बॉडी दिखाई पड़ती है। वो चिल्ला चिल्ला कर सभी को बुलाने की कोशिश करती है, उस कांच को भी तोड़ने की कोशिश करती है, लेकिन वो टूट नहीं पाता। और यहाँ हम राजा रतन सिंह का हाथ देख पाते हैं, यानी कि उनकी बॉडी कार में ही थी। लेकिन जब सब लोग वहां पर आते हैं तब तक उस कार से वो बॉडी गायब हो चुकी थी। अगेन सब लोगों का कहना था कि मीशा पागल हो चुकी है, जबकि मीशा का कहना था कि उसने खुद रतन जी की बॉडी देखी है। एक तरीके से देखा जाए तो अब मीशा पूरी तरीके से मेंटली डिस्टर्ब हो चुकी थी। नेक्स्ट डे यहाँ पर रुक्मणी के पास राजा रतन सिंह का कॉल आता है और वो उनकी बात मीशा से करवाती है।
मीशा जब कॉल पर अपने फादर से बात करती है तो उसे ऐसा लगता तो है कि वो उसके फादर नहीं है, लेकिन पिछले पंद्रह सालों से वो कभी उनसे मिली ही नहीं थी और सिर्फ बात भी एक दो बार ही हुई थी, इसीलिए वो थोड़ी खुश हो जाती है। जिसके बाद वो कपिल से मिलती है और कपिल को ये सारी बात बताती है कि एक रात पहले मैंने उनकी बॉडी देखी, लेकिन आज उनका कॉल आ गया, आखिर ऐसा कैसे पॉसिबल है। जिस पर कपिल कहता है कि ऐसा पॉसिबल तो नहीं हो सकता, लेकिन अगर आपके मन में कुछ भी डाउट्स हैं तो चलिए क्यों ना उनकी शुरुआत से जांच पड़ताल करी जाए। क्या आपने उनकी बॉडी कार में देखी थी? तो वो दोनों सीधा जाते हैं उसी हॉल में और कार में जाकर सीट के आसपास कुछ खोज खबर करने की कोशिश करते हैं, लेकिन बहुत बार ढूंढने के बाद में भी उन्हें उसमें कुछ नहीं मिलता। जैसे ही कपिल कार का दरवाजा बंद करता है, राजा जी का एक बटन गिर जाता है। इसे देखकर तो मीशा श्योर थी कि उनकी लाश इस कार में जरूर थी। अब इन दोनों को ही मिलकर इस राज से पर्दा उठाना था कि आखिर राजा जी गए तो कहाँ गए। इस रात राणा जय सिंह ने एक पार्टी थ्रो करी थी अपने उस कॉम्पिटिशन को जीत जाने के लिए जो कि उसने छल से जीता था। इसमें शहर के बड़े बड़े नेता, पॉलिटिशियंस, डॉक्टर्स और पुलिस वाले शामिल थे, जहां दोनों साइड में बैठकर आपस में बातचीत कर रहे थे। कपिल बताता है कि मीशा, उन्हें देखो, डॉक्टर शेखावत, ये राजा जी के पर्सनल डॉक्टर थे और वो एसपी अशोक। सुनने में तो आया है कि रानी जी और एसपी अशोक का कहीं ना कहीं चक्कर चल रहा है। हालांकि मैं रहता तो राजा जी के करीब था, मगर उसकी पर्सनल लाइफ से मेरी लाइफ कोसों दूर थी। यहाँ राणा रुक्मणी से बात कर रहा था और कह रहा था कि उस डील के बारे में किसी को भी पता नहीं चलना चाहिए, लेकिन दूर खड़े मीशा और कपिल उन्हें बातचीत करता देख लेते हैं। जिसके बाद राणा अपने एक बैग में काफी सारे पैसे भर के उस पार्टी से निकल जाता है। इन दोनों को लगता है कि दाल में कुछ काला है और ये दोनों उसका पीछा करना शुरू कर देते हैं। राणा जय सिंह के काफी बड़े बड़े कारोबार थे, जिनमें एक स्टोन मिल भी थी। यहाँ पर वो कुछ गुंडों को कुछ पैसे दे रहा था, लेकिन वो गुंडे उसे ही मारकर वहां से निकल जाते हैं। अब तो मीशा का शक यकीन में बदल रहा था। उसे लग रहा था कि राणा ने पैसे देकर मेरे पिताजी को मरवाया, क्योंकि वो उनकी जमीन, उनके महल को हथियाना चाहता था। जब ये दोनों राणा से इस बात को कन्फ्रंट करते हैं तो राणा कहता है कि मैं तो खुद ये चाहता था कि राजा जी जिंदा रहे, मैं तो बहुत ज्यादा प्रॉब्लम में आ चुका हूँ उनके मर जाने की वजह से। हमारी काफी सारी प्रॉपर्टी अभी डिस्प्यूट में पड़ी हुई है। अगर तुम्हें कुछ राज का पता चले तो मुझे भी बताना, कम से कम मैं अपनी जमीन के कागजात तो निकलवा सकूं बैंक से। मीनवाइल सीन शिफ्ट होता है रुक्मणी पर, जो कि इस वक्त अपने स्विमिंग पूल में नहा रही थी, लेकिन तभी वो दूर खड़ी अपनी ही रेप्लिका को देख पाती है, जो कि अपने आप को चाकू मारकर अपने बच्चे को खत्म कर देती है। यहाँ व्यूअर्स को ये पता चलता है कि रुक्मणी इस वक्त प्रेग्नेंट थी। जब वो अपने आप को कांच में देखती है तो उसे राजा रतन सिंह की लाश दिखाई पड़ती है। वहीं पैरेलल सीन में हम राणा जयसिंह को देख पाते हैं, जिनके पीछे कोई हाथ धोकर पड़ा था। राणा जयसिंह उससे अपनी जान बचाने के लिए दूर भागने की कोशिश करता है, लेकिन नशे में धुत होने की वजह से वहीं रेत में गिर जाता है। तभी कोई आकर उसे जोरदार फावड़े की मार देता है और वहीं राणा जयसिंह खत्म हो जाता है। ये बात अब मीशा से भी छिपी नहीं थी कि उसकी स्टेप मॉम रुक्मणी प्रेग्नेंट थी। वो उससे पूछती कि आखिर ये बच्चा किसका था? एसपी अशोक का। मैं आपके बारे में सारा सच जान चुकी हूँ, आपने एसपी अशोक के साथ मिलकर राजा जी को मरवाया और ये सच्चाई मैं पूरी दुनिया के सामने लाकर ही रहूंगी। इतना कहने के साथ ही मीशा घर से बाहर निकल जाती है। उसे एक बात क्लिक होती है कि राजा जी के साथ उनका कुत्ता कमांडर हर वक्त था, तो ये भी हो सकता है कि जब तीन चार दिनों पहले वो इस महल से बाहर गए हों तो शायद कमांडर उनके साथ हो, इसलिए वो कमांडर को राजा जी का हैंड ग्लव का बटन देती है, जिसे सूंघ कर सीधा कमांडर उसी गाड़ी तक पहुँच जाता है, जिसके बाद वो उसे कुछ और कपड़े भी देती है राजा जी के और उन्हें सूंघता सूंघता कमांडर पहुँच जाता है महल की बावड़ी के पास और पानी को देखकर भौंकने लगता है। मीशा अपने नौकर पदम सिंह को कहती है कि इस पानी में जरूर कुछ ना कुछ था, प्लीज जाकर एक बार चेक कीजिए। पदम सिंह का मानना था कि ये बावड़ी कई सालों से ऐसी ही पड़ी है, यहाँ कोई आता जाता नहीं। लेकिन मीशा के जोर डालने पर पदम जी उस बावड़ी में कूद ही जाते हैं और उन्हें मिलती है राजा जी की लाश। इस बात को वो जल्द से जल्द कपिल तक पहुंचाना चाहती थी, लेकिन इस वक्त कपिल रुक्मणी के साथ था और बताता है कि मैं अभी मैडम के साथ हूँ, यहाँ पर तो बातचीत कर नहीं सकता, तुम मुझे महल से कहीं दूर आकर मिलो। और जैसे ही मीशा पदम सिंह के साथ कपिल से मिलने के लिए महल के बाहर आती है तो यहाँ हमें कपिल का काला सच पता चलता है, यानी कि राजा जी के कत्ल के पीछे उसी का हाथ था और इस पूरे खेल का मास्टरमाइंड भी वही था। वो रुक्मणी से प्यार करता था और उसके बिना रह नहीं सकता था और इसीलिए उसने अब मीशा और पदम सिंह को ही मारने के बारे में सोचा और उन दोनों की ही गाड़ी को वो एक तालाब में ढकेल देता है, जबकि यहाँ रुक्मणी काफी ज्यादा परेशान थी। जैसे ही कपिल वहाँ पहुंचता है वो कपिल से कहने लगती है कि हम ये सब छोड़ देंगे, मुझे कोई जमीन जवाहरात गहने महल कुछ नहीं चाहिए, मैं तो बस चाहती हूँ कि हम लोग यहाँ से निकल जाएं। लेकिन कपिल का कहना था कि इतनी मेहनत किसके लिए करी, मैंने इस महल को पाने के लिए करी, इसे पाए बिना मैं यहाँ से जाऊंगा नहीं। नेक्स्ट डे इनके घर में एसपी अशोक आता है और कहता है कि मैं यहाँ पर राजा जी के केस से जुड़ी कुछ बातें करने के लिए आया हूँ, लेकिन मीशा दिखाई नहीं पड़ रही, जिस पर कपिल का कहना था कि वो तो पदम सिंह के साथ कल ही निकल गई। अब यहाँ पर इन दोनों से एक मिस्टेक हो जाती है। रुक्मणी का कहना था कि वो करीब 11 बजे निकली, जबकि कपिल का कहना था कि वो तो 9:30 बजे ही निकल चुकी थी। एसपी को इस पर शक होता है और वो इस बात की जड़ तक पहुंचना चाहता था, इसलिए छानबीन शुरू करवा देता है और तभी इन्हें उस तालाब में से एक गाड़ी मिलती है जिसके अंदर पदम सिंह की लाश मौजूद थी। अब जाहिर सी बात है, अगर घर से दो जने निकले हैं तो लाशें भी दो मिलनी चाहिए थी, लेकिन एक कैसे मिली? इस पर कपिल काफी ज्यादा परेशान हो जाता है। एसपी अशोक इस बात को भांप जाता है कि जरूर इन घर वालों ने ही इस प्रॉपर्टी के लालच में आकर कुछ ना कुछ कांड किया होगा। लेकिन वहीं कपिल बहुत ज्यादा परेशान था कि आखिर उसने जब मीशा को मार दिया तो उसकी लाश मिली क्यों नहीं। मीनवाइल रुक्मणी से मिलने के लिए डॉक्टर अशोक शेखावत पहुंचते हैं और बताते हैं कि आखिर यहाँ पर हो क्या रहा है। पहले राजा जी नहीं मिल रहे हैं, पदम सिंह की लाश मिली और मीशा मीशा तो काफी टाइम से गायब है। जिस पर रुक्मणी का कहना था कि मीशा मर चुकी है, लेकिन शेखावत उसे बताता है कि आखिर एक मरा हुआ इंसान फिर कैसे मर सकता है। रुक्मणी ये सुनकर शौक हो जाती है। वो कहती है कि अगर मीशा मरी हुई है तो फिर इतने दिन से हमारे साथ कौन रह रहा था। जहाँ थंडर लाइटनिंग में हमें मीशा दिखाई पड़ती है और यहाँ हम व्यूअर्स को इस पूरी कहानी का प्लॉट रिवील होता है। बचपन में जब मीशा का बर्थडे था तो उनके घर पर फातिमा नाम की एक लड़की भी आई थी, जो कि आगे चलकर एक डॉक्टर बनी। उसी के हॉस्पिटल में मीशा का इलाज भी चला करता था। मीशा की वैसे तो अपने फादर के साथ बनती नहीं थी, लेकिन डॉक्टर शेखावत और फातिमा ने उसे कई बार अपने फादर से बातचीत करने के लिए कहा। और जिस दिन मीशा ने अपने फादर से बात करी उसी रात राजा रतन सिंह को अपनी वाइफ की काली करतूतों के बारे में पता चला, जो कि कपिल के साथ उनकी पीठ पीछे इंटीमेट हुआ करती थी। अब क्योंकि उस दिन कपिल भी वहां था तो उसने इस राज को राज रखने के लिए राजा रतन सिंह के सर पर एक जोरदार वार किया। वो उन्हें जान से मारना तो नहीं चाहता था, लेकिन इस हादसे में उनकी जान चली जाती है और नेक्स्ट डे से राजा जी का कॉल लगना भी बंद हो जाता है। मीशा को लगने लगा था कि अब तो उसके और उसके फादर की रिलेशनशिप मजबूत हो जाएंगे, मगर अब उनका फोन आना बंद हो चुका था तो वो और ज्यादा टूट चुकी थी और इसी गम में उसने खुदकुशी कर ली। और कहानी की शुरुआत में हमें एक तालाब में जिसकी लाश दिखाई पड़ी थी वो मीशा की ही थी, लेकिन ये सारी बातें पीछे खड़ा कपिल भी सुन रहा था और अब तो वो फातिमा को जिंदा कहाँ छोड़ने वाला था, जिसके बाद इन दोनों के ही बीच में चेज सीक्वेंस स्टार्ट हो जाता है। कहानी में अब तक दो मौतें हो चुकी थी, एक तो पदम सिंह की, ऊपर से राजा जी की, और तीसरी लाश जो कि मीशा की थी, जिसके बारे में अब रुक्मणी को पता चला था, तो अब और किसी की जाने ना जाए इसलिए वो इस सारे काम को रुकवा देना चाहती थी और इन्हीं बातों के चलते वो उल्टा कपिल को ही शूट कर देती है, लेकिन गोली मिसफायर हो जाती है और कपिल के कान से होकर गुजरती है। इस पर तो कपिल को बहुत ज्यादा गुस्सा आ जाता है और वो रुक्मणी से गन छीनने के लिए जाता है, लेकिन इन दोनों की इस हाथापाई के चक्कर में उनसे गोली चल जाती है और रुक्मणी की यहीं पर डेथ हो जाती है। पीछे से फातिमा अपनी जान बचाने के लिए वहां से भागने की कोशिश करती है, लेकिन इतने में ही कपिल उसके पीछे आ जाता है। भागते भागते मीशा उस हॉल में पहुंचती है जहां पर कपिल कभी अपनी गन्स को रखा करता था, लेकिन हैंड टू हैंड कॉम्बैट में मीशा हार जाती है और जैसे ही कपिल उसे शूट करने वाला होता है और कहता है कि अब से इस पूरी प्रॉपर्टी का मालिक मैं होऊंगा, क्योंकि जब मैं 20 साल का था तब मैंने राजा जी के कोट को पहनने की गलती करती थी, तब पता है उन्होंने मुझे क्या कहा कि तेरी औकात इस सूट के एक धागे बराबर भी नहीं है। तब से मैंने डिसाइड कर लिया था कि उनका सूट तो क्या, पूरा का पूरा महल और सारी प्रॉपर्टी अपनी कर दूंगा। और इतना कहने के बाद जैसे ही वो मीशा को शूट करता है तभी वो गन बैकफायर कर देती है और उसके टूटे टुकड़े कपिल की जान ले लेते हैं, क्योंकि गन की बैरल में मीशा ने राणा जी का बटन डाल दिया था। और इसी के साथ ये कहानी यहीं पर खत्म होती है। इस कहानी के एंड क्रेडिट्स में हम ये देख पाते हैं कि मीशा ने अब इस पूरी प्रॉपर्टी को एक ट्रस्ट को सौंप दिया था जो कि अब अनाथ बच्चों के लिए काम करता था। और वहीं फातिमा जाकर रतन सिंह और मीशा सिंह गायकवाड़ की कब्र पर उन्हें आखिरी सलाम करके आती है। और इसी के साथ ये बेहतरीन मूवी यहीं पर खत्म होती है। सो गाइज, आपको ये मूवी कैसी लगी प्लीज मुझे लाइक और comment करके जरूर बताइएगा। और अगर पहली बार इस चैनल पर आए हैं तो इसे सब्सक्राइब जरूर कीजिएगा, क्योंकि मैं ऐसी ही बेहतरीन मूवीज आप लोगों के लिए लाता रहता हूँ। सो तब तक के लिए keep watching and stay safe. मिलते हैं अगले वीडियो में।